ई चार्जिंग स्टेशन पर hackers की नजर, जानिए किन चीजों का है खतरा। दुनिया भर में इलेक्ट्रिक वाहनों की डिमांड में तेजी देखने को मिली है। यदि भारत की बात करें तो ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ईवी बाजार है। बता दें कि जिस प्रकार से डीजल या फिर पेट्रोल आधारित वाहन को चलाने के लिए ईंधन की जरूरत पड़ती है, ठीक उसी प्रकार इलेक्ट्रिक गाड़ियों में बैटरी लगी होती है, जिसे समय-समय पर चार्ज करने की जरूरत पड़ती है। इसके लिए एक बेहतरीन चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत होती है। एक ताज़ा आंकड़े के मुताबिक दुनिया भर में electric vehicles की ग्लोबल डिमांड में तकरीबन 60 फीसदी का इजाफा हुआ है। बतौर उदाहरण, दुनिया भर में खरीदी जाने वाली सात कारों में से एक इलेक्ट्रिक कार शामिल है। ई चार्जिंग स्टेशनों के hacking की खबर। वैश्विक स्तर पर इलेक्ट्रिक वाहनों की बढ़ती डिमांड के बीच एक बुरी खबर ये सामने आई है कि इनके चार्जिंग स्टेशन पर hackers की नजर पड़ चुकी है। ऐसे में इलेक्ट्रिक वाहनों के चार्जिंग स्टेशनों पर साइबर हमले में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। साइबर सुरक्षा company Check Point Research की एक रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्ट्रिक वाहनों की बढ़ती डिमांड के साथ ही अब कस्टमर्स को साइबर हमले जैसे सुरक्षा नीतियों का भी सामना करना पड़ सकता है। बता दें कि जितनी तेजी इलेक्ट्रिक गाड़ियां चलन में आ रही हैं, उतनी ही तेजी से सड़क के कोनों पर तथा पार्किंग स्थल पर नई EV charging station भी खुलते जा रहे हैं। ऐसे में नए चार्जिंग स्टेशनों पर cyber attack का जोखिम काफी बढ़ जाता है। भारतीय Computer Emergency Response Team की एक रिपोर्ट के मुताबिक EV charging station के उत्पाद और उनके इस्तेमाल में कुछ तकनीकी खामियां मौजूद हैं। जानिए कैसे काम करते हैं hackers. जानकारी के लिए बता दें कि नई EV charging station के उत्पाद और उनके इस्तेमाल में कुछ तकनीकी खामियां मौजूद हैं, जिसका फायदा साइबर hackers उठा सकते हैं। तकनीकी शोधकर्ताओं का ऐसा कहना है कि साइबर hackers नए EV charging station को बंद कर सकते हैं या फिर बिजली चोरी करने की अनुमति दे सकते हैं। Hackers charging station में काम कर रहे इलेक्ट्रिसिटी डेटा को ऊपर नीचे अथवा कटौती भी कर सकते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक hackers बहुत तेजी से ईवी चार्जिंग नेटवर्क के डिमांड को भी चेंज कर सकते हैं। संभावना ये भी है कि hackers charging station को क्रैक कर सकते हैं। EV Charger हैक करने की असली वजह।
रिपोर्ट के मुताबिक ईवी चार्जर्स जिस तरह से बुनियादी ढांचे के साथ जुड़े हैं, ऐसे में साइबर सुरक्षा पहलू पर पहले विचार नहीं किया गया था। अमेरिकी संस्थान एनआईएसटी के अनुसार, चूँकि इलेक्ट्रिक वाहनों में मौजूद चार्जर तकनीक और संचार सुविधा इलेक्ट्रॉनिक्स द्वारा समर्थित है, ऐसे में साइबर hackers तकनीकी कमजोरियों का लाभ बहुत तेज़ी से उठाते हैं। चूँकि परिवहन और ऊर्जा सेक्टर्स पहले कभी इलेक्ट्रिक तकनीकी से नहीं जुड़े थे, ऐसे में hackers की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। इस तरह के और अपडेट्स के लिए अपने Airr News चैनल को सब्सक्राइब करें और जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो तत्काल सूचना के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। EV charging station के hacking की खबर एक बुरी सूचना है, इस पर कमेंट्स करें।